सबसे पहले हम बात करेंगे Infosys लिमिटेड के बारे में। सो Infosys लिमिटेड की बात करें तो आज के दिन इन स्टॉक में नियर बाय में एक परसेंट के आसपास हमें डाउन देखने को मिला। लेकिन अगर हम पिछले एक मंथ की परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले एक मंथ से Infosys में हमें एक अच्छी परफॉर्मेंस दिखाया, नियर बाय सात साढ़े सात परसेंट की तेजी। लेकिन जो आज के दिन दोस्तों Infosys में आपको एक गिरावट देखने को मिला नियर बाय एक परसेंट के आसपास। सो उसके पीछे भी दोस्तों एक रीज़न है, जो कि अब वो छोटे मोटे एक नेगेटिव रीज़न है जिनके चलते हमें स्टॉक में एक प्रेशर बनते हुए देखने को मिला। और वो इस रीज़न की बात करें दोस्तों तो कंपनी के मैनेजमेंट यानी कि अगर कंपनी की बात करें C F O chief financial officer, तो कल के दिन हमें रिज़ाइन करते हुए देखने को मिला था बाजार क्लोज होने के बाद। सो उन्हीं के चलते आप ऐसा बोल सकते हो एक नेगेटिव, मतलब एक नेगेटिव प्रेशर हमें स्टॉक में बनते हुए देखने को मिला। क्योंकि अगर हम इस न्यूज़ की बात करें तो कल के दिन आपने देखा होगा हमारे बाजार तो क्लोज हो गया तो उसके बाद ही न्यूज़ देखने को मिला। बट जैसे ही न्यूज़ आया तो अमेरिकन बाजार में जो Infosys के एडीआर लिस्टिंग है दोस्तों, उनके ऊपर आप देख पाएंगे एक अच्छी रिएक्शन देखने को मिला था, नियर बाय ढाई से लेकर पौने तीन परसेंट गिरावट, जो कि ऐसे बड़े ब्लू चिप कंपनी में यानी कि निफ्टी फिफ्टी ऐसे स्टॉक में अगर एक दिन में इस प्रकार की गिरावट आता है या फिर तेजी आता है तो उसे एक बहुत ही बड़े मोमेंटम माना जाता है। तो उम्मीद था कि शायद से इस प्रकार की गिरावट हम हमारे बाजार में भी एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, बट ऐसा कुछ हमें गिरावट तो देखने को नहीं मिला। बट लाल निशान तो ज़रूर देखने को मिला, बट उस प्रकार के नहीं जिस प्रकार के हमें एडीआर में देखने को मिला था। तो उनके जो सीएफओ ने दोस्तों रिज़ाइन किया, सो उसके पीछे का रीज़न क्या है, तो डायरेक्टली रीज़न के ऊपर जाने से पहले तो उन्होंने जो रीज़न किया दोस्तों कल के दिन हमें देखने को मिला। और ये कब तक रहेंगे, नियर बाय मार्च थर्टी फर्स्ट मार्च तक वो उनके हमें लास्ट डे देखने को मिल जाएगा। और उसी की जगह जो और एक जायज़ आप बोल सकते हो इनके ये और एक सीईओ के हिसाब से हमें Infosys में आते हुए देखने को मिल जाएगा। कब से, तो नेक्स्ट दिन यानी कि फर्स्ट अप्रैल से। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो उन्होंने रिज़ाइन किया, स्टेप डाउन किया, सो उसके पीछे का रीज़न क्या है, तो उसके पीछे का रीज़न है 2018 में उन्होंने Infosys ज्वाइनिंग किया था। तो जो रीज़न बताया दोस्तों उन्होंने पर्सनल रीज़न उन्होंने मतलब एक्सप्लेन किया। तो इसके चलते दोस्तों, क्योंकि जो जिस प्रकार की कंपनी है दोस्तों, अगर हम Infosys, टीसीएस, विप्रो ऐसे जो बड़े बड़े कंपनी है तो उनमें अगर कोई भी एग्जीक्यूटिव रिज़ाइन करता है तो ज़्यादातर देखा जाता है वो पर्सनल रीज़न के चलते वो अपना रिज़ाइन करते हैं ताकि वो और भी उनको अच्छी जगह एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले। तो इनके चलते आपको कोई भी पैनिक करने की जरूरत नहीं। अगर कोई और रीज़न होता तो आप खुद ही सोच सकते हो कि स्टॉक में एक बहुत बड़े गिरावट भी आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। लेकिन अच्छी बात बात करें दोस्तों कोई पॉजिटिव पॉइंट की, तो स्टॉक की लेवल, मतलब अभी भी बोल सकते हो कि स्टॉक के जो लेवल है या स्टॉक के मोमेंटम है आपको पॉजिटिव भी देखने को मिल जाएगा नियर बाय पंद्रह सौ के आसपास। और जैसे मैंने कहा पंद्रह सौ के जो लेवल है बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही क्रूशियल लेवल है शॉर्ट टाइम और टेक्निकली बात करें तो। तो बहुत बार आया इसने ब्रेक नहीं कर पाया, लेकिन अगर ब्रेक कर देता है तो ईजिली आपको सोलह सौ का टारगेट आप ज़रूर शॉर्ट टाइम के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। और अगर हम लॉन्ग टाइम के हिसाब से बात तो आज भी ये स्टॉक टॉप लेवल से नियर बाय छब्बीस से लेकर तीस परसेंट डाउन है। तो अगर कोई सोच है कि किसी सेफली IT stock में जाने के बारे में, तो आप Infosys के चाहो तो आप अपने राडार के ऊपर ज़रूर रख सकते हो। ब्लू चिप कंपनी तो एक स्टेबल ग्रोथ देगा और जो रिस्क रहेगा वो भी एक मिनिमम रिस्क रहेगा। तो अगर आप चाहो तो ऐसे बड़े गिरावट में, जो कि इन Infosys जैसे कंपनी में इस प्रकार की गिरावट हमें बहुत ही रेयर देखने को मिल जाता है, पूरे IT sector में प्रॉब्लम है, इन्हीं के चलते आपको इतने बड़े डिस्काउंट में स्टॉक मिल रहा है। तो अगर आप चाहो तो आप ज़रूर इसके बारे में विचार कर सकते हो। आज नहीं तो कल ये भी स्टॉक आपको टॉप पे देखने को मिल जाएगा। Then next stock है हमारा सो bse लिमिटेड, आज के दिन एक अच्छी गिरावट नियर बाय डेढ़ परसेंट के आसपास। और अगर हम पाँच दिन की बात करें चार सौ चार परसेंट, टॉप से बात करें तो सात साढ़े सात या फिर आठ परसेंट आपको डाउन देखने को मिल जाएगा। सो उसके पीछे का रीज़न क्या, तो मैं बहुत पहले बोल चुका हूँ दोस्तों कि स्टॉक ने एक तरफा भागा है और नियर बाय आज भी देखा जाए छः महीने में तीन सौ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न। और जैसे मैंने कहा रिटर्न देना या फिर स्टॉक लगातार भागना या स्टॉक टॉप पे होना, ये कोई गलत बात बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अगर आप इसके पाँच साल के परफॉर्मेंस के भी देखोगे तो थाउजेंड परसेंट से ज़्यादा रिटर्न और स्टॉक एकदम टॉप पे, तो टॉप पे होना बिल्कुल भी गलत नहीं है। बट मैं अपनी साइड से इतना कहना चाहूँगा दोस्तों, मैं अपनी रिसर्च के हिसाब से, अपने एनालिसिस के हिसाब से, सबका अपना अपना ओपिनियन है, चाहो तो आप भी अपना ओपिनियन मतलब कमेंट में ज़रूर रख सकते हो। जो स्टॉक है आज भी एक थोड़ा सा एक आप बोल सकते हो ओवर वैल्यू पे मुझे मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि अगर आप इसके अर्निंग को देखोगे तो कंपनी की अर्निंग है यहाँ पे और स्टॉक प्राइस अर्निंग के ऊपर, ये कोई गलत बात बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, उसके हिसाब से कंपनी को क्या, अगर उनको अर्निंग को मैच करना है स्टॉक प्राइस के साथ, तो पिछले जो कुछ ने क्वार्टर टू के नंबर दिखाई जो कि आप देख पाएंगे, बहुत ही मतलब किसी ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि, मैंने ज़रूर एक्सपेक्ट किया था कि नंबर कमाल के आने ही वाले हैं, क्योंकि angel one के नंबर आए, ब्रोकिंग वाले के नंबर आए, तो शायद से एक्सचेंज वाले के नंबर भी कमाल के आ सकते हैं, लेकिन इतने कमाल के देखने को मिला और सडनली आपने देखा कि स्टॉक ने कितने कमाल की तेजी दिखाई। हाँ, इस बार भी उम्मीद है कि क्वार्टर थ्री के नंबर भी इसी प्रकार के आ सकता है, बट कब तक आएंगे ये चीज़ अगर जब तक मेंटेन रखते जाएगा तब तक स्टॉक में रैली आएगा। अदरवाइज आप ऐसा बोल सकते हो कि स्टॉक जब जब नंबर ख़राब आता है तो स्टॉक गिरने लगता है। इसमें सत्तर परसेंट गिरा था, इसमें साठ परसेंट, मैंने खुद कवर किया था कि होल्ड करो पैसे बन जाएगा। तो अगर आप जाना चाहते हो तो अभी तो फिलहाल इग्नोर करो, क्यू थ्री के नंबर देखना, उसके बाद चाहो तो दोस्तों नंबर देखने के बाद नेक्स्ट दिन आप स्टॉक में तेजी में भी स्टॉक का आप फ्रेश बाय कर सकते हो। अदरवाइज अभी इग्नोर करोगे कि स्टॉक आठ परसेंट डिस्काउंट मिल चुका है तो अभी खरीद लो और मौका नहीं मिलेगा। हमेशा बाजार आपको मौका देता रहता है। तो प्लीज़ अगर आप अभी अपने पैसे को सेफ रखोगे तो अच्छी जगह आपको मौका मिलेगा, तब चाहो तो आप अच्छी जगह पे अच्छी स्टॉक में आप ज़रूर इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। Then बात करेंगे Angel one लिमिटेड, तो आज के दिन एक अच्छी तेजी देखने को मिला नियर बाय तीन परसेंट के आसपास। और इन स्टॉक की बात करें तो एक मंथ में आठ साढ़े आठ परसेंट आपको तेजी ज़रूर देखने को मिल जाएगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये वाले लेवल जो दोस्तों तीन हज़ार के लेवल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, यानी कि एक, एक तरफा तेजी के बाद जो लेवल इसने अभी अचीव किया काफ़ी टाइम से नियर बाय एक मंथ से स्टॉक आपको इसी रेंज में रेंज बाउंड ट्रेड करते हुए देखने को मिला। और जो कि तीन हज़ार के लेवल है दोस्तों, जो कि मैंने बहुत पहले ही बताया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही क्रूशियल लेवल मतलब रोल प्ले करने वाले हैं। जो कि अगर आप इसके टेक्निकल को भी देखोगे तो ये रहा लेवल, काफ़ी टाइम से स्टॉक इसी लेवल मतलब कभी ब्रेक करता है तो कभी ब्रेक डाउन करता है। अगर इस लेवल को होल्ड कर लिया तो डेफिनेटली पैंतीस सौ से लेकर चार हज़ार के टारगेट भी माइट भी आपको शॉर्ट टाइम में देखने को मिल सकते हैं, यानी कि और भी थर्टी से लेकर फोर्टी परसेंट की तेजी। बट वो तेजी कब आएगा, क्या उसके लिए कंपनी के क्यू थ्री के नंबर तक वेट करने पड़ेंगे, क्या नंबर अच्छे आने के बाद ही आएगा, तो ये देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग रहने वाला है। बट जिसके पास भी है ज़रूर बने रहना, छोटे मोटे ऐसे नहीं कि तीन हज़ार के स्टॉक पच्चीस सौ आ गया तो पैनिक में निकाल दो, तो आप बड़े पैसा बिल्कुल भी नहीं कमा पाओगे। अगर आपको बहुत बड़े रिटर्न कमाने हैं तो स्टॉक में आपको इस प्रकार की गिरावट आपको झेलना आना चाहिए। बट कंपनी की बात करें बहुत कमाल के, फ्यूचर में कॉर्पोरेट एक्शन भी आपको देखने को मिल सकता है। आखिरी stock C D S L limited, same इसमें भी बात करें नियर बाय एक परसेंट डाउन, और इसमें भी आपको सेम ग्राफ देखने को मिल जाएगा। ये रहा सेम ग्राफ, उसने जैसे उन्नीस सौ को ब्रेक किया उसके बाद कभी उन्नीस सौ कभी उन्नीस सौ के नीचे, और स्टॉक काफ़ी टाइम से स्टॉक में भी आपको सेम ग्राफ देखने को मिल जाएगा। इसमें भी जब उन्नीस सौ के लेवल ब्रेक करेंगे फिर दो हज़ार के, तब जाके आप एक बड़े रैली एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। cdsl में और भी तेजी आना बाकी है, angel one में भी और भी तेजी आना बाकी है, जिस प्रकार की इसने परफॉर्मेंस दिखाया। बट अगर किसी को इग्नोर करना ही है तो आप bse को फ्रेश बाइंग के लिए अगर आप इग्नोर करोगे तो आपके लिए, आपके पोर्टफोलियो के लिए थोड़ा सा मतलब बेस्ट साबित हो सकता है। तीनों के तीनों कमाल की कंपनी, फ्यूचर ओरिएंटेड कंपनी, और फ्यूचर में ये कंपनी और भी बहुत बड़े कंपनी बनते हुए देखने को मिल जाती है। ये तीनों कंपनी इतने भागने के बाद भी पाँच साल में छः सौ, सात सौ परसेंट, हज़ार, दो हज़ार परसेंट भागने के बाद भी आज भी ये कंपनी एक मिड कैप ही कंपनी है। अभी तो इनको एक medium size mid cap company बनने, फिर लार्ज कैप बनने, फिर और भी बहुत बड़े blue chip large cap company बनने, मतलब कंसिस्टेंसी इनमें ग्रोथ आना ही बाकी है। तो बहुत अभी तो यहाँ पे कुछ भी ग्रोथ नहीं आया दोस्तों। फ्यूचर फ्यूचर में इन स्टॉक में और भी आपको कमाल की तेजी बनते हुए देखने को मिल जाएगा। तो किसी के पास है तो चाहो तो आप बहुत ही लंबी अवधि के लिए बने रह सकते हो। फ्रेश बाइंग के लिए बात करें तो बी तीनों को अभी अगर आप इग्नोर करोगे खास करके bse में तो बेस्ट है।